अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए यह बिल्कुल फ्री है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले यह ने लिया है रिगण अपलनीके छडरा दिया है एं- चरि Спटा दृरीर मेरे नारियर नसजीड चिरण ऑपिस्टा जैसे मैंने चॉर्प कर रखा हूए हैं इंच यह पूलें ज wannya कि आयों यह नार्यल फोले is a अल खाला कर देदाने को छलता सीजिवारे केुए यहाँ पर फ्रेश क्रीम ले रही हूँ मैं गी लूंगी में एक बड़ा चम्मच जितना आपको पसन हो अतना लिजिए अगर आपके पस कंदेन्स मिल्च में लूंगी में अगर आपके पास में है तो दालिए वन्ह नहीं है एक चम्मच लूंगी में हरी लाची का पावडर तो देखिए दूद को मैंने उबलने के पहले से चड़ा दिया था मैंने इसे 10 मिट पहले से चड़ा के रखा हुआ था साथ में मैं इसमें सैफ्रॉन दाल दे रही हूँ आधा चोटा चम्मच अब इसे मैं दस से 20 सेकंड तक लिए इसी तरीके से चोड़ दूँगी तक जितना भी सैफ्रॉन का कलर है वह दूद में निकल के आ जाए तो देखिए 10 से 20 सेकंड में पुरत जो सैफ्रॉन है अपना क अब जब कि शैफ्रॉन अच्छी तरीक से मिक्स होगया है तो मैं चॉप करके रखा हुआ है वह भी अब मैं दाल देती हूँ और फिर इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगी चौरा दूद में अच्छी तरीकी से पक जाएगा क्योंकि चौड़ाई जो होते हैं आपको दिखाए थे इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है और अब मैं चावल को एड़ कर देती हूं दूद में आप और इसे कंटीनियू हम मिक्स करते जाएंगे ताकि चावल के लंग नपन जाए और दूद में अच्छी चावल है हमारे मिक्स हो जाए इस तरीके से आप भी से कंटीनियू चलाते रहे हैं और मिक्स करते रहें कर दो कर दो कर दो कर दो कर देखिए जो चावल है वो पकना शुरू हो ग immersive अब यहां को दो खुचक अब तो कृण आप दो कृणिटी कम लगती है तो चावल आप और डाल सकते हैं बट मुझे यहां और गाड़ी होती जाएगी और थिक होती जाएगी तो कंटीविन से आप चलाते रहें इसी तरीके से और इसे एक सिन में आप छोड़ दीजे पकने के लिए तब तक के लिए यहां पर देखिए मैंने प्यायन में गही गरम कर लिया है यह जैसे हमारा गरम हो जाएगा हमारे यह जो ड्रै फूटस है हम इसे लो टो-मीटियम फ्लेम में फ्राइगाँ कर लेंगे अचे तरीके से फ्राइग हो गया है अब हम इसे निकाल लेते हैं और यहां देखिए जो हमारा दूद है वह भी ठीक हो गया है चावल अच्छी तरीकी से गल चुके हैं तो इसमें मैं अभी लाची पॉर्डर दाल दे रही हूं एक छोटा चम्मच और इसे अच्छी तरीकी से मिक्स कर दिंगे फिर से हम एक पर और अब हम इसमें डाल देते हैं कंडंस मिल्क यहां मैंने चार से पांच बड़ी चम्मच कंडंस मिल्क के लिए हैं को कि अब मैं इसमें डाल देती हूं स्वादनों साल शकर जितना भी मीठा पसंद करते हूँ आप इसमें उतनी शकर दाल सकते हैं अगर आप शुगर-फ्री यूज़् करते हैं तो आप शुगर-फ्री भी डाल सकते हैं अब इन सबको हम एक बर और अच्य तरिकी से मिक्स क गुलने तक के लिए हम इसे कोक करेंगे, तो देखिए हमारी शक्कर भी अच्छी तरीकी से मिक्स हो चुकी है, तो हमने जो ड्राय फोट्स को फ्राइ करके रखेते हैं, हम इसमें दाल देंगे, अब हमारी खीर जो है बिल्कुल तैयार है, हम इसे रूम टेंपरेचर में या प्रीज में रखना के बाद इसे सर्फ काने लिए फ्रीज में रखना के बाद में ये थोड़ी से थीक हो जाते है, इसलिए आप भी इतनी ही थीक करेंगे, तो ये बहुत ज्यादा थीक हो जाती है अब इसमę दालेंगे पिस्ता पिस्ता को हम फ्राइइंग करेंगे डिरेक्टी दालेंगे इसमें और इसे पिर एक बर अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे तो देखिये हमारी जो खीरी बिल्कुल तखे है तो आप हमसे ठंडा-ठंडा सर्फ करेंगे तो नाजरीन अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज में चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथ में बैल आकन को ज़रूर दबाएए ताकि आपको मेरी हार एक नोटिपिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें अल्ला हापि चुनुनुनुनुनुन्मा टूओ तो प्ली रहें शेछे़ लगी है चानित मिलते रहें तो प्लीज है नाजरी है।